हलो गाइस आपका मेरे अचन पर फिर से स्वागत है तो कैसा लग रहा है आपको ये वर्काउट सीरिस को जोइन करके आप सब अच्छे से कर रहे होगे डाइट भी फोलो कर रहे होगे डाइट के हम बात करते हैं तो आप एक्स ओल एक्स जो मेने दो बताएं कभी आप उसकी जगा आप 50 ग्राम पनीर भी ले सकते हैं और एक वाइट की जगा आप प्रोटीन भी एक्ट कर सकते हैं कभी कभी आप चेंज करना चाहते हैं तो ये प्रोटीन सोर्स के अकोडिंग तो डे नाइन स्टार्ट करते हैं बैक और बाइसेप के साथ तो उससे पहले हमें वर्म पूलप्स मशिन में आपको वेट आपके अकोडिंग लगाना है जैसे आपका वेट इस शिक्स्टी केजी तो नहीं उठाओ फिफ्टी पाइब केजी कर लो तो 60 माइन फिफ्टी फाइब हो जाएगा तो उसके बाद आप पूलप्स करिए ये गिरिप होना चीए आपकी व तो गाइस फॉर्मप होज जुगा है मेरा पूलप्स मैंने कर लिया है तीन सेट दस-दस रेपिटेशन के आप से कम लगे रेपिटेशन तो कोई दिकत नहीं है इतनी स्ट्रेंद नहीं होती है कि आपन दस रेपिटेशन कर सके हैं अभी जैसे मेरे स्ट्रेंद थी तो मैं दस-दस रेपिटेशन कर लिया कभी पांच भी लगे दो भी लगे कोई बात नहीं दिरे दिरे ही इंक्रीज होती है तो हमारी फर्स्ट एक्सराइज होने वाली है लेट पूल डाउन इसके अंदर हम धिरे धिरे वेट बढ़ाएंगे आज हम चार सेट करेंगे लेट पूल बैक आर्च मेंटेन रखना ही पड़ेगा आपको फिर आपको नीचे के अपलाना है देखिए ऐसे लाना है अपर चेस्ट की तरफ वान अगर आप इसको ऐसे नीचे लेके जा रहे हैं तो लोट ठीक है लेकिन वो थोड़ा सा आपको इंजरी हो सकती है पोशिश करें अपर लेट पूल डाउन के चार सेट हो चुके हैं एक ही वेट पर में को चारो सेट करना बढ़े थोड़ा हेवी लगा मुझे अब हम करने वाले सीटेट रोइंग जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक लेट पूल डाउन में भी अटेच होती है तो मैं उसके करने वाला हूँ और यह वाली वी रो या वी ग्रिप नैच्रल ग्रिप वाली रोड यूज कर सकते हैं आप सीटेट रोइंग के लिए अपी अच्छा लोड आता है सार्ट करते देखते कैसे करना है जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था थोड़ा डिस्टेंस होना चीए आपका केबल से आपका जो वेट है उससे थोड़ा डिस्टेंस अच्छी रहेगा ज्यादा लोड आएगा ठीक है यह आपको ऐसे पिछे ले लेना है बैकार शॉल्डर पिछे जितना आगे जा सकता है जाना है लेकि ऐसे नहीं आपको कुप पिछे रहना है आपको बैक आच रखना है अगर अगर आगर डेक किया मेंट 2x6 हो चुकी है बेक की एक और बची जोंब लास्ट में कर लेंगे अभी अम बाइसे बस्तार करने वादे बाइसे पर बार उस पर हम गरेंगे कर बोशी शेयर रखना है आपको कि बॉडी मुमेंट नहीं हूँ आपका इसे बॉडी मुमे और बार मिल जाएए उसका वेट लगा के भी कर सकते हैं तो यह 10 kg का वेट है अभी स्टार्टिंग के हसाब से एन रेपिटेशन करेंगे बैक बिल्कु सीधी शॉल्डर पीछे है अलका सागी जुग जाए कर दो कि आपको अच्छे एक्सोइज होने वाली केबल पर रिवर्स कर पहले भी तो अपी अच्छे एक्सोइज आपके प्रस्टनली बहुत पसंद यह भी आपके फोर आम्स पर अच्छा लोड आता इसका और इसमें आप वेट आपके अगूरिंग लगाए जिसे इसमें प्लस होता है तो अभी मैंने पंदरा किलो लगा रहा है इस पर हम तीन सेट करेंगे अगर पंदरा किलो पर मेरा अच्छे रेपिटेशन आते हैं और मेरा मुम्मेंट जदा नहीं हो रहा बोड़ी का तो मैं और वेट बढ़ा हुआ बाकी में उसी वेट पर नेक्स सेट भी करते हैं तो आज की लास इफसेज हम करने वाले बैक की जो हमारी लास बजगेती बैक की वह हम करने वाले हाइपर एक्स्टेंशन यह कि है अब की पूरी अपर बॉड़ी नीचे जाना चीए ऐसे हाथ ऐसे भी रखते हैं और यह जादा तर एस प्रिफर करता हूं और उसको आपको पूरा प्राप्राना है ऐसे वान ट्रू तो आज का वर्कॉट अमारा कंप्लिट हो चुका है जिसमें तीन बैक की करी और दो बैसे की करी अदा वर्कॉट भी नहीं करना है अभी अम बिगीनर के साब सही वर्कॉट को डिजाइन करा हैं तो कि आप आसानी से कर भी सको और आपके अंदर इंप्रूमेंट देर देर आते रहेंगे तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में और स्ट्रेचिंग करना ना भूलें आप रोच स्ट्रेचिंग करें स्ट्रेचिंग के लिए भी एक सेपरेट वीडियो में डाल दूँआ कि कैसे स्ट्रेचिंग करना चाहिए शॉट्स वीडियो में डाल दूँआ कि आप तर देकाट